तो देखिए हमारी सारी mathri बन करके तैयार हो गई है, यानी कि जाली मेथी पापड़ी। अब हम आपको दिखा देते हैं कि कितनी क्रिस्पी बनी है ये, तो आप देख रहे होंगे।
हेलो फ्रेंड्स, Mamta ki rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं आपको मार्केट जैसा बताने वाली हूँ methi jali mathri यानी पापड़ी की रेसिपी, जो खाने में बहुत ही टेस्टी और खास्ता है। आप जो इस पापड़ी को इस तरह से एक बार methi jali papdi को बनाकर खा लिया तो यकीन मानिए बार-बार बनाएंगे। सबसे बड़ी खास बात है कि इसे आप एक महीने तक कंटेनर में स्टोर करके रख दीजिए, बिल्कुल ख़राब नहीं होगी, टेस्ट भी वैसा ही बना रहेगा। तो चलिए Mamta ki rasoi में बनाना शुरू करते हैं। तो हमने यहाँ पे maida लिया है, एक बर्तन ले लिया, उसमें हमने दो कप maida लिया है और अच्छी तरह से इसको छान लिया था। उसके बाद हमने यहाँ नमक दे दिया है, तो आधा चम्मच हमने नमक दे दिया है। आप थोड़ा सा टेस्ट के अनुसार अपना दीजिए, जितना सामग्री हो। हमने यहाँ पे आधा चम्मच नमक दिया है। उसके बाद यहाँ पे हमने ले लेते हैं ये कस्तूरी मेथी। तो हमने यहाँ पे एक बड़े चम्मच कस्तूरी मेथी ले लिया है और उसको मैं इस तरह से हाथों से क्रश करके इस तरह से मैश करके इसमें डाल दी हूँ, जिससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा आपके mathri में, पापड़ी में। अब इन सब चीज़ों को डालने के बाद हम थोड़ा सा मोयन इसमें डालेंगे। तो हम कुकिंग ऑयल इसमें डालेंगे। तो हम यहाँ पे दो चम्मच कुकिंग ऑयल को डाले हैं, तो जिससे कि बहुत ही खास्ता बनेगी। तो यहाँ पे आप कुकिंग ऑयल को दो से तीन चम्मच तक डाल सकते हैं, बहुत ही खास्ता और कुरकुरी बनेगी। अब हम इस मिक्स इसको कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पे इसको मिक्स कर लिया है, अच्छी तरह से आप हाथों से मिक्स कर लीजिए। और जब मिक्स होने के बाद अब हम इसको डो की तरह इसको हम पानी ले लेते हैं और बना देंगे इसको मैश करके। तो हम पानी लिए हैं और पानी को इस तरह से थोड़ा-थोड़ा डालते हुए और maida को हम एक डो बना करके तैयार करेंगे। तो इस तरह से गूँथेंगे इसको, तो अच्छी तरह से इसको मसल करके और गूँथ लेना है। तो ज़्यादा हम सख्त ना ज़्यादा कड़ा गूँथेंगे और ना ज़्यादा मुलायम ही गूँथेंगे, तो मीडियम हम इसका आटा तैयार करेंगे गूँथ करके। तो इस तरह से हम यहाँ पे mathri बनाने के लिए इस तरह से हमने यहाँ पे methi wali mathri जाली बनाने के लिए यहाँ पे तैयार कर लिया है। अब इसको हम दस से पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। तो हमने यहाँ पे ढक्कन से ढक के पंद्रह मिनट के लिए छोड़ दिया था। अब पंद्रह मिनट हो गई है तो फिर हम ढक्कन को हटा लेते हैं और थोड़ा सा हम मैश कर लेते हैं इसको। उसके बाद देख रहे होंगे इस तरह से हमारा डो बनके तैयार हो गया है। तो ये ना ज़्यादा बहुत कड़ी है और ना ज़्यादा मुलायम ही है।
तो अब हम इसका लोई तैयार कर लेंगे। तो आपको इस तरह से पूरी जैसा छोटा छोटा लोई तैयार कर लेना है बॉल्स। तो हमने यहाँ पे पहले बॉल्स तैयार कर लेते हैं पूरी आकार का। तो आप जितना छोटा पूरी बनाते हैं उस अनुसार से आप बॉल्स पहले बना लीजिए। तो सारे बॉल्स हम बना करके इस तरह से तैयार कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे हम बॉल्स को चिकना कर लेते हैं और इस तरह से हम इसको प्रेस करके पेड़े जैसा करके और बेलन से इसको हम बेलेंगे। फिर हम थोड़ा सा सूखा maida इसमें लगा लेते हैं और सूखा maida लगा के एक बेलन से इसको हम बेल लेते हैं। तो बेलन से इस तरह से आप पूड़ी जितना बड़ा बेलते हैं उतना ही बड़ा पूड़ी के आकार इसको इस तरह से बेलना है। थोड़ा सा हल्का इसको हम मोटा ही रखेंगे, बहुत पतली पूड़ी नहीं बनाना है। तो देखिए हम यहाँ पे आपको मोटाई दिखा देते हैं। तो इस तरह से हम यहाँ पे इसको रख लिए हैं और इस तरह से हम इसको आप देख रहे होंगे, एक हम चाकू ले लेते हैं और चाकू से इस तरह से आपको कट कर लेना है। तो हम यहाँ पे कट करेंगे और इस तरह से कट करेंगे कि हमको दोनों तरफ लगा रहे और बीच में इस तरह से कट करेंगे और दोनों तरफ से हम पूरा कट नहीं करेंगे, बीच में हल्का हल्का कट करेंगे और दोनों तरफ दोनों भाग ये लगा रहे और बीच में इस पूड़ी को हम कट करेंगे। आप देख रहे होंगे कि मैं किस तरह से कट कर रही हूँ, आपको मैं दिखा दे रही हूँ। तो आप देखिए इस तरह से मैं कट की हूँ और दोनों भाग जुड़ा हुआ है इससे दोनों साइड और बीच में ये कट हुई है। तो इस तरह से आप कट कर लीजिए। तो आप देख रहे हैं, तो इसी तरह से साड़ी पहले mathri बना करके जाली वाली हमें मेथी वाली हम तैयार करेंगे इस तरह से पापड़ी को। तो देखिए इसी तरह से आपको भी सारा पूड़ी बेल करके और पहले तैयार करके रख लेना है। तो सारा इसी तरह से हम तैयार पहले कर लेते हैं। तो देखिए हमने यहाँ पर इस तरह से methi jali papdi यानी mathri को तैयार करके रख लिया है, सारा बेल करके बना करके। अब हम इसको चलते हैं बनाना। तो हम गैस पे कढ़ाई को चढ़ाएंगे और कढ़ाई में हमने ऑयल डाल दिया है और ऑयल हमारी गर्म हो रही है। तो हम यहाँ पे ऑयल को गर्म कर लेते हैं। तो ऑयल हमारी अच्छी तरह से यहाँ पे तेज़ गर्म हो गई है। अब हम एक एक करके पापड़ी को तेज़ गर्म ऑयल में हम डालेंगे और गर्म ऑयल में डालने के बाद हम इसको धीमा कर देंगे गैस को, फिर क्योंकि धीमी धीमी पकेगी फिर इसमें तो कुरकुरी खास्ता होगी। तो हम तेज़ ऑयल में डाले थे और उसके बाद गैस को हम धीमा कर देंगे और उसके बाद इसको हम पलटते उलटते हुए इस तरह से हम इसको गोल्डन कर लेंगे। तो हम एक तरफ देखिए हो गई है, दूसरी तरफ हम इसको पलट लेते हैं। तो दूसरी तरफ से भी इसको हम गोल्डन कर लेते हैं। तो इस तरह से देखिए हम यहाँ पे गोल्डन कर लिए हैं और दोनों तरफ हो गई है। अब हम इसको इसी तरह से निकाल लेंगे छान करके। आप टिश्यू पेपर पे निकाल लीजिए कि एक्स्ट्रा ऑयल आपको निकल जाए अच्छी तरह से। तो हम यहाँ पे सारे पापड़ी इसी तरह से यहाँ पे तल लिए हैं, छान लिए हैं, गोल्डन हो गई है। तो हम निकाल लेते हैं प्लेट में। और जो बची हुई जो हमारे पास methi jali papdi mathri है उसको मैं इसमें और डाल करके और इसी तरह से फिर छान लूँगी।
गोल्डन कर लूँगी और फिर निकाल लूँगी। तो इसी तरह से सारे पापड़ी को मैं निकाल लेती हूँ बना करके, छान करके प्लेट में। तो हमने यहाँ पे सारी जाली पापड़ी mathri को मैं निकाल ली हूँ। और देखिए मैं दिखा देती हूँ कि बहुत ही खास्ता बन करके ये तैयार हुई है, आप देख रहे होंगे। तो इसी तरह से आप भी बनाइएगा। तो मैं इसको तोड़ के दिखा दे रही हूँ कि बहुत ही खास्ती बनी है और कुरकुरी भी बनी है। तो आप देखिए इस तरह से बहुत ही ये खास्ती और कुरकुरी बनी है, बहुत ही अच्छी है, खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है, बच्चे भी पसंद करते हैं। इसे आप चाय के साथ शाम में नाश्ता में खा सकते हैं, बहुत ही अच्छी लगती है। तो ये हमारा methi jali mathri बनाने का तरीका पसंद आया हो तो मेरे चैनल को SUBSCRIBE कीजिएगा, LIKE कीजिएगा, फ्रेंड्स फैमिली के साथ SHARE कीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।